नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका RG Smart Class में। आज के इस वीडियो में हम लोग ईवीएस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं और ये इस सीरीज का पार्ट थ्री है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होंगे जिन पर आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज का जो पहला प्रश्न है वो है कि हरे पौधे हरे पौधे सूर्य से प्राप्त ऊर्जा को प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा किस ऊर्जा में परिवर्तित कर देते हैं? तो सही उत्तर है रासायनिक ऊर्जा। तो हरे पौधे जो सूर्य से प्राप्त ऊर्जा है उसको प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तन जो है उसका कर देते हैं। और आपको पता होगा कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा जो पेड़ पौधे हैं वो भोजन का निर्माण करते हैं। और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो पेड़ पौधे हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है उसको जो है उत्सर्ज अवशोषित करते हैं और ऑक्सीजन जो है उसको वो उत्सर्जित करते हैं। आइए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है कि पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादक हैं। तो पारिस्थितिकी तंत्र में उत्पादक किसे कहा जाता है? तो उत्पादक कहा जाता है उन हरे पौधों को जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं। तो ऐसे हरे पौधे जो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करते हैं तो उन्हें हम जो है पारिस्थितिकी तंत्र में क्या कहते हैं? उत्पादक कहते हैं। अगला प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में पौधे जल एवं कार्बन डाइऑक्साइड को परिवर्तित करके किसका निर्माण करते हैं? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ग्लूकोज। तो पेड़ और पौधे प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो जल है उसके अलावा जो कार्बन डाइऑक्साइड है तो इसको वो लोग परिवर्तित करते हैं किसमें? ग्लूकोज में, याद रखेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में किसका अपचयन होता है? तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सही आंसर है कार्बन डाइऑक्साइड। मैंने आपको अभी पहले भी बताया कि प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में जो पेड़ पौधे हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित करते हैं जबकि ऑक्सीजन को वो उत्सर्जित करते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न देखें, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में किसका उपचयन होता है? तो अपचयन होता है किसका? कार्बन डाइऑक्साइड का। और उपचयन होता है किसका? उपचयन होता है जल का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वन वन जो है वो पारिस्थितिकी तंत्र में प्राथमिक उत्पादक हैं। तो वन पारिस्थितिकी तंत्र में प्राथमिक उत्पादक किसे कहा जाता है? तो पौधे एवं वृक्ष। तो आपका जो वन पारिस्थितिकी तंत्र है तो इसमें जो प्राथमिक उत्पादक है वो पौधे एवं वृक्ष को कहा जाता है। आपका जो जलीय पारिस्थितिकी तंत्र है उसमें प्राथमिक उत्पादक किसे कहा जाता है? तो जलीय पारिस्थितिकी तंत्र में जो प्राथमिक उत्पादक है वो शैवाल को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि घास स्थल पारिस्थितिकी तंत्र में प्राथमिक उत्पादक किसे कहा जाता है? तो आपका जो घास स्थल का पारिस्थितिकी तंत्र होता है तो उसमें जो प्राथमिक उत्पादक है वो घास को कहा जाता है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फसल स्थल पारिस्थितिकी तंत्र में जो प्राथमिक उत्पादक है वो किसे कहा जाता है? तो फसल स्थल पारिस्थितिकी तंत्र में जो प्राथमिक उत्पादक है ये कहा जाता है फसल के पौधों को। तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर याद कर लीजिएगा इनको। चलिए आगे बढ़ते हैं।
अगला प्रश्न है कि प्राथमिक उत्पादक से भोजन प्राप्त करते हैं, तो प्राथमिक उत्पादक जो है तो उनसे भोजन कौन प्राप्त करता है? उपभोक्ता। जो प्राथमिक उत्पादक से भोजन प्राप्त करते हैं उन्हें उपभोक्ता कहा जाता है। अब उपभोक्ताओं में कौन सा गुण पाया जाता है? तो उपभोक्ता जो है ये अपना भोजन उत्पादक से जो है प्राप्त करते हैं, तो इसलिए उपभोक्ताओं में कौन सा गुण पाया जाता है? इसमें परपोषी का गुण पाया जाता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जरूर याद रखेंगे इसको। आगे देखिए, प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता कौन कौन होते हैं? तो गाय, बकरी, हिरन एवं चूहा, ये सभी आपके जो है ये प्रथम श्रेणी के उपभोक्ता होते हैं, इन्हें हम प्राथमिक उपभोक्ता भी कहते हैं। नेक्स्ट है आपका कि द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता या फिर द्वितीयक उपभोक्ता कौन कौन से होते हैं? तो इसमें आपका मछली, बिल्ली और भेड़िया, ये सभी जो है द्वितीय श्रेणी के उपभोक्ता होते हैं और इन्हें द्वितीयक उपभोक्ता भी कहा जाता है। अगला है कि तृतीय तृतीय श्रेणी का उपभोक्ता किसे कहा जाता है? तो तृतीय श्रेणी का उपभोक्ता कहा जाता है चिड़िया को। चलिए आगे देखते हैं। हाँ, अगला प्रश्न है कि उच्च मांसाहारी उपभोक्ता होते हैं, तो भाई उच्च मांसाहारी उपभोक्ता कौन होते हैं? शेर। अब आपको पता होगा कि जो शेर है, सबसे जो उच्च मांसाहारी उपभोक्ता है वो शेर को कहा जाता है, तो याद रखेंगे इसका उत्तर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जल्दी से कि उत्पादक उत्पादक एवं उपभोक्ता का अपघटन किसके द्वारा होता है? तो ये होता है भाई अपघटक के द्वारा। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, फिर से पढ़ लीजिए इसको एक बार कि उत्पादक एवं उपभोक्ता का जो अपघटन है वो किसके द्वारा होता है? तो ये होता है अपघटक के द्वारा। अब अपघटक होता क्या है? तो कवक और जीवाणु, कवक और जो जीवाणु हैं तो इनको क्या कहा जाता है? तो कवक और जो जीवाणु हैं तो इनको ही अपघटक कहा जाता है और पर्यावरण को पर्यावरण को शुद्ध करने में इनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान होता है। तो याद रखेंगे जो कवक और जीवाणु है तो ये जो अपघटक है उसकी कैटेगरी में आते हैं। ठीक है, अगला प्रश्न देखिए, पारिस्थितिकी तंत्र में अजैविक घटक के अकार्बनिक घटक कौन कौन से होते हैं? तो जल और मृदा। तो पारिस्थितिकी तंत्र में अजैविक घटक के जो अकार्बनिक घटक होते हैं तो उनमें जल और मृदा ये सबसे महत्वपूर्ण है। अब अगला क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी तंत्र में अजैविक घटक के कार्बनिक घटक कौन कौन से होते हैं? तो पारिस्थितिकी तंत्र में अजैविक घटक के जो कार्बनिक घटक हैं, यहां पे कार्बनिक घटक पूछा गया है तो आपका उत्तर हो जाएगा ह्यूमस। ह्यूमस जो है वो पारिस्थितिकी तंत्र में अजैविक घटक का कार्बनिक घटक जो है उसके अंतर्गत आता है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। बताइए पारिस्थितिकी तंत्र में पारिस्थितिकी तंत्र में अजैविक घटक के भौतिक घटक कौन कौन से होते हैं? तो जैसे कि सूर्य का प्रकाश एवं ताप, तो ये सभी पारिस्थितिकी तंत्र में अजैविक घटक के भौतिक घटक के अंतर्गत आते हैं। अगला क्वेश्चन देखें, प्रत्येक पोषण तल पर कितने प्रतिशत ऊर्जा का जैविक क्रियाओं में उपभोग किया जाता है? तो इसका सही उत्तर क्या है? नब्बे प्रतिशत। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि प्रत्येक पोषण स्तर पर कितने प्रतिशत ऊर्जा का जैविक क्रियाओं में उपभोग किया जाता है, उसका जो है यूज किया जाता है। तो आपका सही उत्तर क्या हो जाएगा? नब्बे प्रतिशत।
अगला क्वेश्चन कि प्रत्येक पोषण तल के जंतु कितनी प्रतिशत ऊर्जा दूसरे तल को प्रदान करते हैं? तो आपका सही उत्तर है 10%। तो प्रत्येक पोषण स्तर के जो जंतु हैं जब वो दूसरे स्तर पर ऊर्जा जो है उसको ट्रांसफर करते हैं तो सिर्फ 10% जो ऊर्जा है वही स्थानांतरित हो पाती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है, इसे आप जरूर याद रखेंगे। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। तो एक संतुलित पारिस्थितिकी तंत्र में जीवों की संख्या होती है स्थिर। तो एक जो संतुलित पारिस्थितिकी तंत्र है उसमें जीवों की संख्या सदैव कैसी होती है? स्थिर होती है, याद रखेंगे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। अगला प्रश्न देखें, स्थल मंडल में सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र कौन सा होता है? तो स्थल मंडल में जो सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र है वो होता है वन पारिस्थितिकी तंत्र। पिछले वाले वीडियो में हम लोगों ने देखा था कि पृथ्वी पे जो सबसे बड़ा और सबसे जो स्थायी पारिस्थितिकी तंत्र है वो कौन सा होता है? तो वो होता है महासागर। और यहां पर पूछा गया कि स्थल मंडल में, तो स्थल मंडल में जो सबसे बड़ा पारिस्थितिकी तंत्र है वो होता है वन पारिस्थितिकी तंत्र। तो ये दोनों क्वेश्चन में डिफरेंस है, थोड़ा सा इसको ध्यान में रखना है। ठीक है, आगे देखिए, रासायनिक तत्वों का रासायनिक तत्वों का जैव मंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में प्रवेश किस माध्यम से होता है? तो इसका सही उत्तर है पौधों की जड़ों के द्वारा। तो रासायनिक जितने भी तत्व हैं उनका जैव मंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में जो प्रवेश है वो होता है पौधों की जड़ों के द्वारा। और पिछले सेशन में हम लोगों ने एक क्वेश्चन पूछा था कि जो पेड़ और पौधे हैं वो किस क्रिया के माध्यम से जल जो है वो अवशोषित करते हैं? तो आपका सही आंसर था केशिकत्व। केशिकत्व क्रिया के माध्यम से जो पेड़ और पौधे हैं वो जल जो है वो अवशोषित करते हैं। और अगर ये पूछा जाए कि जल का संवहन किस संरचना के माध्यम से होता है, तब आपका आंसर क्या हो जाएगा? जाइलम। और भोजन का जो संवहन है वो किस संरचना के माध्यम से होता है, तब आपका आंसर हो जाएगा फ्लोएम। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट है जो बहुत बार पूछे जाते हैं, तो इन्हें भी हम याद रखेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। कार्बन का जैविक भंडारण किसके द्वारा किया जाता है? सही आंसर है पौधे एवं वृक्ष। तो कार्बन का जो जैविक भंडारण है वो पौधे एवं वृक्ष के द्वारा किया जाता है। और अगर आपसे कभी भी यह प्रश्न पूछा जाए कि पौधों की संरचना में आ, सबसे अधिक मात्रा में जो पाया जाने वाला तत्व है वो कौन सा है, तो आपका उत्तर होगा कार्बन। पौधों की संरचना में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कार्बन होता है। पौधों को 16 पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है और 9 सूक्ष्म पोषक तत्वों की आवश्यकता होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दो पारिस्थितिकी तंत्रों के मध्य के संक्रमण क्षेत्र को क्या कहा जाता है? आपका सही उत्तर है इकोक्लाइन। ठीक है, तो दो पारिस्थितिकी तंत्रों के मध्य का जो संक्रमण क्षेत्र है तो उसे इकोलाइन कहा जाता है। आइए अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है, पारिस्थितिकी तंत्र में स्थिरता के लिए सबसे आवश्यक क्या है? तो पारिस्थितिकी तंत्र में स्थिरता के लिए सबसे आवश्यक है उत्पादन एवं उपभोग में संतुलन। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि पारिस्थितिकी तंत्र जो है उसको बैलेंस रखने के लिए, ठीक है ना, हमें किस चीज की सबसे ज्यादा जो है आवश्यकता होगी, तो उत्पादन और उपभोग में संतुलन। तो ये पारिस्थितिकी तंत्र में स्थिरता के लिए सबसे आवश्यक है, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है।
अगला प्रश्न है, घास स्थल एवं फसल स्थल में जीव संख्या का पिरामिड कैसा होता है? तो आपका सही उत्तर है सीधा पिरामिड। जो घास स्थल और फसल स्थल में जीव संख्या का पिरामिड है वो हमेशा सीधा पिरामिड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वृक्ष पारिस्थितिकी तंत्र में जीव संख्या का पिरामिड कैसा होता है? तो वृक्ष पारिस्थितिकी तंत्र में जो जीव संख्या का पिरामिड है वो सदैव उल्टा पिरामिड होता है। जी हाँ, याद रखेंगे, घास स्थल और फसल स्थल में कैसा होता है? सीधा पिरामिड, जबकि आपका जो वृक्ष पारिस्थितिकी तंत्र है तो उसमें कैसा होता है जीव संख्या का पिरामिड? उल्टा पिरामिड होता है। आइए अब हम लोग देखते हैं कल के प्रश्न का उत्तर। तो कल मैंने आपसे प्रश्न पूछा था कि भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? तो इसका सही उत्तर है हिमिस राष्ट्रीय उद्यान। हिमिस राष्ट्रीय उद्यान जो है ये भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। और अगर आपसे पूछा जाए कि भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो भारत का जो सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है वो है जिम कार्बेट। ठीक है, जिम कार्बेट जो राष्ट्रीय उद्यान है ये भारत का सबसे पुराना राष्ट्रीय उद्यान है और जिसकी स्थापना की गई थी वर्ष 1936 में। हिमिस जो है ये सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। और अगर आपसे पूछा जाए कि भारत में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो वो है आपका नाम दफा। जो नाम दफा राष्ट्रीय उद्यान है तो ये भारत में सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित राष्ट्रीय उद्यान है। चलिए आज का प्रश्न देखते हैं। तो आज का प्रश्न है कि भारत में सर्वाधिक जैव विविधता कहां पाई जाती है? सर्वाधिक जो बायोडायवर्सिटी है वो भारत में किस क्षेत्र में पाई जाती है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए और कल के सेशन में हम लोग देखेंगे इसका सही उत्तर क्या है। तो अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा कि वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। और इसके अलावा आप हमारी Android App को भी डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पे बहुत सारे आपको पीडीएफ नोट्स वगैरह मिल जाएंगे। तो RG Smart Class आपको सर्च करना है Google Play Store पे, वहां पे आपको Android App मिल जाएगा, उसे आप जरूर डाउनलोड कर लें। तो आज के लिए इतना ही, देखते रहिए RG Smart Class. धन्यवाद।